नमस्कार। Twin one unconditional love spiritual love and light channel पर मैं उषा किरण पॉल आप सभी का हार्दिक स्वागत करती हूँ। Twin journey और Tero. Twin journey में Tero कार्ड्स बहुत ज़्यादा इम्पोर्टेंट रोल प्ले करते हैं। यहाँ मैं एक चीज़ बताना चाहूँगी कि ओनली Twin journey में ही नहीं, सोल journey में ये जो Tero कार्ड्स हैं वो बहुत बड़ा रोल प्ले करते हैं। तो आखिर सोल journey में, किसी भी सोल journey में ये Tero कार्ड्स इतने इम्पोर्टेंट हैं क्यों? जो लोग डीप डाउन इस नॉलेज को जानते हैं तो वो ये जानते हैं कि जो Tero है वो एक सोल की journey में आने वाली वो सिचुएशंस हैं और उन सिचुएशंस को ही ड्राइंग की फॉर्म में कार्ड्स में ड्रॉ किया गया है। ये एक सोल की journey को समझने में हेल्प करते हैं। जब Tero कार्ड्स को यूज़ किया जाता है तो उस कार्ड से रिलेटेड एनर्जी एक गाइडेंस प्रोवाइड करती है। आज मैं अचानक Twin journey और Tero के बारे में बता रही हूँ। आप लोग सोच रहे होंगे कि ऐसा क्यों, तो उसका रीज़न ये है कि जो रियल ट्विंस होते हैं, या मैं कहूँगी जो रियल वो स्पेशल सोल्स जिन्हें ये टास्क दिया जाता है कि वो इस एनर्जी को रीड कर पाएँ, उन्हें ये Tero किसी से सीखने की ज़रूरत नहीं पड़ती। आप लोगों में से जो भी इस वीडियो को सुन रहे हैं उनके लिए भी कि ये गाइडेंस है। अगर आप अपने ड्रीम्स में इन Tero के कार्ड्स की सिचुएशंस को देखते हैं तो ये आपके लिए गाइडेंस होती है जो आपको सिचुएशन से पहले दी जाती है कि आप प्रिपेयर हो जाओ, अब आपकी लाइफ में ये एनर्जी एंटर करने वाली है। पहले जब इस कार्ड के विजन्स, तब मैं Tero के बारे में जानती भी नहीं थी, मेरी ड्रीम्स में आते थे तो मैं परेशान हो जाती थी कि ये मैंने क्या अजीब सा ड्रीम देखा। लेकिन बहुत बाद में धीरे धीरे जब Tero कार्ड से मैंने कनेक्ट किया तब मुझे पता चला कि एक्चुअल में ये वो स्टेजेस हैं जो रिवील की जाती हैं और यही रीज़न है कि जो रियल ट्विंस होते हैं वो Tero किसी से सीखते नहीं हैं। बाय डिवाइन गाइडेंस, ड्रीम्स और विजन्स के थ्रू उन्हें ये नॉलेज नेचुरली मिलती है।
यहाँ मैं ये कहना चाहूँगी कि जो रियल ट्विंस हैं वो ऑटोमेटिकली इस एनर्जी से कनेक्ट करते हैं। Tero कार्ड की एक एक एनर्जी उस ट्विन की लाइफ में आई हुई होती है। मीन्स ये जो पूरी एक सोल की journey है वो इन 72 कार्ड्स में डाली गई है। बट जो कार्ड्स आपको इस टाइम मार्केट में अवेलेबल हैं, नोटिस कीजिएगा कि जो कार्ड इस टाइम मार्केट में अवेलेबल हैं उनकी एनर्जी और रियल जो Tero के मीनिंग्स हैं उनकी एनर्जी में थोड़ा सा डिफरेंस है, because Tero को मैनिपुलेट किया गया है। और यही रीज़न है कि कई बार Tero की जो रीडिंग है वो एक्यूरेट नहीं हो पाती, because वो एनर्जी जो है वो मैनिपुलेटिव एनर्जी है। Tero की एनर्जी से मैं बहुत टाइम में, जब मैं एमए में पढ़ती थी उस टाइम कनेक्शन में आई थी, तब मैं इसके बारे में बहुत ज़्यादा जानती नहीं थी और मेरे हाथ कार्ड्स नहीं लगे थे। Tero की एक बुक जो बाई चांस मैं अपनी सब्जेक्टिव बुक इशू कराने गई थी लाइब्रेरी, और वहाँ मुझे Tero की एक बुक जिसमें Tero के बारे में डीप नॉलेज दी गई है वो मेरे हाथ लगी और अचानक ही अनायास ही मैं उस बुक की तरफ अट्रैक्ट हुई। बहुत पतली सी बुक थी जिसमें ये 72 कार्ड्स के बारे में डीप इंफॉर्मेशन थी और मुझे उसको पढ़ के बड़ा अजीब लगा। मुझे फ़र्स्ट टाइम ये पता चला कि ये भी एक स्टडी होती है। उससे पहले मैं नहीं जानती थी कि अकल की कोई स्टडी भी होती है, ज्योतिष, इन सब चीज़ों की डीप स्टडी करनी पड़ती है। और जब मैंने उस बुक को पढ़ा तो मुझे बहुत अजीब सा लगा कि ऐसा कैसे हो सकता है कि हम इन कार्ड्स के थ्रू या इन पिक्चर्स के थ्रू किसी भी प्रॉब्लम का सलूशन निकाल सकते हैं। उसे मैंने अपनी लाइफ में अप्लाई किया। उस टाइम अननोइंगली मैंने इसे अप्लाई किया था। तब मैं इस इन कार्ड्स की एनर्जीज़ के बारे में ज़्यादा कुछ नहीं जानती थी और उससे जो रीडिंग निकल कर आई, क्योंकि वो कार्ड्स नहीं थे वो बुक थी, उससे जो रीडिंग निकल कर आई वो एकदम एक्यूरेट थी। लेकिन एक्यूरेट कैसे? सेंस जो इन एनर्जी की निकलती है वो अप्लाई होती है, ना कि word to word. It means tarot को समझने का मतलब है उस सिचुएशन को समझना। और बहुत सालों के बाद ये Tero की visions time to time life में एज अ विजन्स मुझे ड्रीम्स में दिखने लगे।
कभी विजन्स की फॉर्म में, कभी ड्रीम्स की फॉर्म में। जब भी मेरी लाइफ में कुछ होने वाला होता, उससे पहले एक Tero कार्ड का विज़न, उस सिचुएशन का, मतलब Tero कार्ड नहीं कहूँगी मैं, कहूँगी उस तरीके की मूवी सामने दिखाई जाती थी। और बहुत बाद में जब मेरे सामने Twin journey रिवील हुई, तब मुझे ये पता चला कि ये विजन्स तो मैंने पहले कहीं देखे हैं और स्टेप बाय स्टेप देखे हैं। और उस बात की सिचुएशन को जब मैंने कनेक्ट किया तो पता चला कि ये विजन्स एक्चुअल में हमें गाइडेंस है बाय डिवाइन कि अब आपकी लाइफ में ये एनर्जी एंटर कर रही है, तो आप अवेयर हो जाओ, आपको इस एनर्जी के अकॉर्डिंग अपने आप को प्रिपेयर रखना है। ये जितने भी Tero के कार्ड्स हैं वो सभी एक सोल की journey में आते हैं। अलग-अलग मोमेंट पर आप अलग-अलग तरीके से वर्क करते हैं। आप हैंगमैन की सिचुएशन में भी आते हैं जब आप अपने आप को स्टक फील करते हैं। मैं यहाँ पर स्टक नहीं कहूँगी, हैंगमैन का एक्चुअल मीनिंग है कि जो सब देख रहे हैं उसके ऑपोजिट देखना, मीन्स दोनों ही सिचुएशंस को समझने की कोशिश करना। एक एक कार्ड में लाइफ को लेकर डीप नॉलेज दी हुई है। जो लोग Twin journey में हैं वो Tero से कनेक्ट तो हो जाते हैं, इन कार्ड्स को अपने सॉल्यूशंस के लिए यूज़ भी करते हैं, लेकिन एक्चुअल में Tero क्या गाइडेंस दे रहा है उससे कई बार कनेक्ट नहीं कर पाते। ये कार्ड्स आपकी हीलिंग में बहुत हेल्प करते हैं, बहुत ज़्यादा हेल्प करते हैं। और अगर वास्तव में किसी को Tero की डीप नॉलेज लेनी है, फिर मैं वही कहूँगी कि प्रोटेक्शन के साथ पढ़ना। लॉ ऑफ वन एक ऐसी बुक है जिसमें कंप्लीट नॉलेज है Tero के बारे में भी। मीन्स वो एक तरीके से आपको यूनिवर्स के सीक्रेट्स बताती है और इस एनर्जी से कनेक्ट करना इजी नहीं है। विदाउट प्रोटेक्शन इस एनर्जी से कभी भी कनेक्ट मत करना। मीन्स बिना प्रेयर्स के, बिना प्रोटेक्शन के इस बुक को, लॉ ऑफ वन को नहीं पढ़ना, क्योंकि इसकी बहुत हैवी एनर्जी है और जो भी इस कॉन्शियसनेस से कनेक्ट होता है, इसको पढ़ने की या समझने की कोशिश करता है, तो वो उन सभी फेसेस से गुजरता है। एनर्जी उसको इन्फ्लुएंस करती हैं और उसकी लाइफ में फ़िज़िकल प्रॉब्लम्स भी लेकर आती हैं। ये Tero एक तरीके से सोल journey को हील करने में और गाइडेंस में बहुत बड़ा रोल प्ले करते हैं। और जो भी अपनी सिचुएशन में स्टक है वो चाहे तो इस एनर्जी को यूज़ करके अपने सॉल्यूशंस निकाल सकता है।
जो लोग Tero के बारे में ज़्यादा नहीं जानते वो चाहें तो किसी Tero रीडर से कनेक्ट कर कर अपनी रीडिंग निकलवा सकते हैं। फिर मैं यहाँ कहूँगी कि जो एक्चुअल में इस रियल journey में होते हैं उन्हें ये Tero या अकल्ट साइंस किसी से सीखने की ज़रूरत नहीं पड़ती। उन्हें नेचुरली ये सिखाई जाती है उन सिचुएशंस, उन कंडीशंस के थ्रू। इसीलिए जो हीलर्स हैं वो उस एनर्जी को बहुत इजीली स्प्रेड कर पाते हैं और आपको हील कर पाते हैं। आप इन कार्ड्स की एनर्जी से कनेक्ट कर कर अपनी उन सिचुएशंस, उन कंडीशंस के बारे में अवेयरनेस ला सकते हैं और अपने आप को हील कर सकते हैं। Because ये एक एक कार्ड आपकी सोल journey को रिप्रेजेंट करता है। मुझे गाइडेंस आई अंदर से कि आज Tero और ट्विंस के कनेक्शन के बारे में बताया जाना चाहिए कि एक्चुअल में जो सोल journey है उसमें Tero कैसे कनेक्ट करता है। और ये कुछ लोगों की शरारत की वजह से इसे एज अ गेम मान लिया गया है, लेकिन एक्चुअल में ये Tero कार्ड्स लाइफ की डीप सिचुएशंस हैं और हर एक कार्ड का बहुत डीप मीनिंग है। जब भी आप इन मीनिंग्स को समझने की कोशिश करेंगे तो आपके सामने विद विज़न उस कॉन्शियसनेस को समझाया जाएगा। It means जो भी अपनी journey में स्टक फील कर रहा है वो Tero कार्ड्स को बहुत ध्यान से ओनली ऑब्जर्व करे, उस एनर्जी को समझने की कोशिश करे और ये देखे कि वो अपनी सोल journey में कहाँ तक पहुँचा है। आपको इन कार्ड्स के थ्रू एक गाइडेंस और सॉल्यूशन प्रोवाइड हो जाएगा। बहुत लोगों के क्वेश्चंस मेरे पास आते हैं कि हम अपनी सोल journey में स्टक हैं। ये मेरा एक प्रयास है आप सभी के लिए कि आप अपनी इस स्टकनेस के सॉल्यूशन को खुद ही सॉल्व कर पाएँ और कनेक्ट कर पाएँ उस कॉन्शियसनेस से जो आपको दी जा रही है, जिससे कि आप अपनी प्रॉब्लम के सॉल्यूशंस खुद ही निकाल पाएँ। I hope so जिस उद्देश्य से ये वीडियो बनी है आपको वो समझ में आई है। Thanks for watching. मेरी इस वीडियो को बहुत ध्यान से, प्यार से देखने के लिए, सुनने के लिए आप सभी का बहुत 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 धन्यवाद।